दोस्तों, ये जो आपको सामने स्क्रीन पर दिख रहा है ये पीडीएफ है, एनटीए ने रिप्लाई किया है उन सारे कैंडिडेट्स को जिन्होंने उनके अगेंस्ट में केस किया था। और ये पाँच पेज का आपका पीडीएफ है और ये ऑर्डर एनटीए ने दिया है 2 अप्रैल 2024 को। 2 अप्रैल 2024 का ऑर्डर है। एनटीए ने रिप्लाई किया है उन सारे कैंडिडेट्स को जिन्होंने उनके अगेंस्ट में केस किया था। केस के बारे में बात हम नहीं करेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट जानकारी या इंपॉर्टेंट डेटा हमें मिला है हम सब कुछ इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ये आपके सामने जो पीडीएफ दिख रहा है ना, इसमें एनटीए ने एक ऑर्डर रिलीज़ किया था और रिप्लाई किया है उन सारे कैंडिडेट्स को जिन्होंने उनके अगेंस्ट में केस किया था। अब यहाँ पर एनटीए ने ऑलमोस्ट हर एक जानकारी उनसे शेयर कर दी है, मतलब कि पब्लिकली उन्होंने रिलीज़ कर दिया, बता दिया सारा डेटा कि ये ये है। अब आप देख लीजिए। तो देखिए इन्होंने इसमें क्या-क्या चीज़ें शेयर करी हैं। Prelims exam computer based test हुआ आपका 21 दिसंबर 2023 को, और यहाँ पर रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स कितने हैं, 89,657। अपीयर्ड कैंडिडेट्स हैं 33,228। 90,000 में से सिर्फ 33,000 लोग अपीयर हुए। और मेंस का पेपर वन देखिए आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था 25 जनवरी 2024 को और उसके बाद 5 फरवरी 2024 को। और यहाँ पर आप देखिए 100 मार्क्स का था पेपर वन और डिस्क्रिप्टिव जो था ये आपका 300 मार्क्स का था। मेंस का पेपर टू ये भी आपका सेम डे पर हुआ है 25 जनवरी 2024 और 5 फरवरी 2024। इसमें देखिए दोस्तों 10,474 कैंडिडेट्स एलिजिबल थे, जिसमें कि अपीयर हुए इतने 9668, 9668। अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरव्यू देखिए क्या है, 1 अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो चुका है और ये 27 अप्रैल तक चलेगा। इंटरव्यू में इन्होंने बोला है कि 2644 कैंडिडेट्स, ये इन्होंने बोला है कि जो इन्होंने बुलाए हैं इंटरव्यू के लिए। और यहाँ पर इन्होंने क्या लिख दिया है, 239 रिजल्ट्स अवेटेड। अब आप देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ जानना ये ज़रूरी है कि ये जो 239 है ये ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है 2644 के अंदर 239। अब ये इंक्लूसिव है ये एक्सक्लूसिव है, ये हमारे पास अभी जानकारी नहीं है। ये इंक्लूसिव है मतलब कि ये जो 239 जो रिजल्ट्स अवेटेड हैं ये इंक्लूडेड हैं इसी में, मतलब कि इनको इंटर-, इंटरव्यू के लिए कॉल ऑलरेडी आएगा या फिर नहीं आएगा। अभी जहाँ तक ऐसा लग रहा है कि ऑलरेडी इसी में इंक्लूड है, क्योंकि ये इन्होंने ब्रैकेट के अंदर लिख दिया है, अदरवाइज इनको लिखना पड़ता अलग से। Two six six four four total data है जिसमें कि 239 इन्होंने दे दिया है और मेरे हिसाब से ये इंक्लूसिव है। अगर एक्सक्लूसिव होता, अलग होता या एक्सक्लूडेड होता, ये डेटा इसमें नहीं होता तो ये अलग से इनको देना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ब्रैकेट में लिखा, मेरे अकॉर्डिंग ये इंक्लूसिव है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देखिए यहाँ पर और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आई हैं, उसको भी थोड़ा सा समझते हैं। प्रीलिम्स एग्जाम का इन्होंने दिया है 21 दिसंबर को हमने कराया है, रिजल्ट इन्होंने बोल दिया है 10 जनवरी 2024 को दिया है, जबकि 10 से 14 तक चला था।
अब देखिए यहाँ पर इन्होंने दे दिया है मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे दिया है, इतने परसेंट मार्क्स, ये सब होना, इससे मतलब नहीं हमें, चलिए छोड़िए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। मेंस पेपर टू आपका 25 जनवरी को हुआ था, इसके बाद इन्होंने लिख दिया है amendment admit cards were forwarded by NTA again and intimation in the form of email. देखिए क्लियर लिखा हुआ है, however due to technical glitch some candidates received admit cards with centre details of the prelim exam. तो उन्होंने चेंज किया, इसकी वजह से उन्होंने क्या कर दिया कि भैया हम दोबारा एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए इन्होंने एक और चीज़ दी है, 5 फरवरी 2024 को जो एग्ज़ाम हुआ है एक हज़ार सैंतीस one zero three seven candidates इसमें से मिस्ड हुए थे जिन्होंने एग्ज़ाम दिया, और उसमें से 1037 कैंडिडेट्स जो मिस्ड हुए थे, जिनका एग्ज़ाम मिस हुआ था, उसमें से सिर्फ 258 अपीयर हुए। यानी कि जो 5 फरवरी को आपका एग्ज़ाम हुआ है उसमें से आप देखिए एक हज़ार सैंतीस कैंडिडेट्स का मिस हुआ था, जिसमें कि सिर्फ अपीयर कितने हुए 258। ठीक है, और यहाँ पर आप ऊपर डेटा देख लीजिए जो इन्होंने इस पेज पे दिया है, कितने हैं यहाँ पर देखिए अपीयर्ड कैंडिडेट्स 9668, ठीक है, जिसमें कि 258 आपके 5 फरवरी के, आप इसमें से काउंट कर लीजिए, यानी कि 9410 कैंडिडेट्स आपके 25 जनवरी 2024 को अपीयर हुए हैं। ये 25 जनवरी 2024 को इतने कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं और 5 फरवरी को 258 कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सारा डेटा था जो हमें आपसे शेयर करना था। और यहाँ पर देख लीजिए फुल मार्क्स के लिए निगेटिव मार्किंग अगर कहीं है तो वहाँ पर 0.25 का निगेटिव मार्किंग है। ये सब कुछ इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है। इंटरव्यू के लिए भी इन्होंने बोल लिया। देखिए, those candidates who have qualified the mains examination paper 1 and paper 2 will be invited for the interview which is being started on 1 April and will continue until 27 April 2024. The number of candidates who have been declared eligible for interviews is about 5 times the total approximate number of vacancies 553. 553 का ऑलमोस्ट 5 टाइम्स लगभग इन्होंने जो कैंडिडेट्स बुलाए हैं वो है 2644। अब यहाँ पर देखना ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो 239 रिजल्ट्स लेटर वाले जो कैंडिडेट हैं इनका क्या होता है। अगर ये इंक्लूसिव है मतलब कि इनको इंटरव्यू का कॉल आएगा, अगर ये इसी में है क्योंकि ब्रैकेट के अंदर लिखा तो ऑब्वियस इंक्लूसिव है, तो ऑब्वियस है कि फिर इनके लिए अलग से या तो हो सकता है इंटरव्यू का कॉल आए या फिर हो सकता है 2 4 5 दिन में ये उनका भी इंटरव्यू कॉल लेटर रिलीज़ कर दे। जैसा भी होगा वो देखना होगा, एक दो दिन में एनटीए क्या करता है, इसके बारे में क्या जानकारी देता है, वो सब सारी चीज़ें हमारे लिए जानना ज़रूरी है। तो ये जो कुछ भी सारा इंपॉर्टेंट डेटा था मैंने आपसे शेयर कर दिया है। और एज सच अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं तो वो भी जान सकते हैं, आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अगर कोई कैंडिडेट्स फ्यूचर में आगे आने वाली वैकेंसी के लिए इसके लिए प्रिपरेशन करना चाहता है तो एक चीज़ आप अपने दिमाग में ये रखिए। देखिए हम लोग घबराते हैं इन सब एग्ज़ाम से, कैसे तैयारी करें, कैसे पढ़ें। रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स आप देखिए ऑलमोस्ट 90,000 के आसपास, और आप देखिए अपीयर कितने हुए, तैंतीस हज़ार के आसपास, मोटा मोटा मान लेते हैं तैंतीस हज़ार। देखिए आप कितना रजिस्टर्ड मतलब कि फॉर्म भर रहे हैं नाइन्टी थाउजेंड, अपीयर हो रहे हैं थर्टी थ्री थाउजेंड। पहला कंपटीशन तो आपका यहीं पर कम हो जाता है। तो अगर आप आगे फ्यूचर में इस एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, आपको लगता है और ये वैकेंसी आने की जहाँ तक उम्मीद है, आप चाहते हैं कि इस एग्ज़ाम के लिए तैयारी करें, तो आप अपनी प्रिपरेशन चालू रखिए। बाकी जब ये भी जब भी आएगा ये नोटिफिकेशन, अभी हाल फिलहाल कहना बहुत जल्दी होगी, ध्यान से सुन लीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ, अभी हाल फिलहाल कहना बहुत जल्दबाजी होगी जब भी आएगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका ये ड्रीम जॉब है, आपको चाहना है, आपको पाना है, patent ऑफिस में जा कर के जॉब करना है, तो आप अपना धीरे धीरे कुछ ना कुछ पढ़ते रहिए, बस that's it. इससे ज़्यादा मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगा। और जो कुछ भी जानकारी चाहते हैं आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। अच्छा, इसमें अब हम चलते हैं पेज नंबर फाइव पर। देखिए वहाँ पर देखते हैं, देखिए एनटीए ने क्या रिप्लाई किया है। एनटीए ने लिखा है पॉइंट नंबर आर, ये है, It is stated that the examination in phase 1 and phase 2 was conducted smoothly and fairly. अभी देखिए क्या है, बहुत सारे कैंडिडेट्स ये वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, ये, ये घपला है, सीट्स बिक गई हैं, ये कैंडिडेट्स बिके हुए हैं, ये ये है, ये ये है। ऐसा नहीं है भाई, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो जेन्युइन हैं, बहुत सारे, और जो ऑलरेडी अपने इंटरव्यू एक्सपीरियंस मुझसे शेयर कर रहे हैं। ये इतने सारे कैंडिडेट्स हैं जो वाकई में जेन्युइन हैं, तो आप इस तरह के कमेंट मत करिए। और मेरे हिसाब से कमेंट वही करता है जिसका एग्ज़ाम या रिजल्ट में लिस्ट में नाम नहीं आता है, एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता, वही ये सब कमेंट करता है। अदरवाइज़ जो जेन्युइन पढ़ने वाला बंदा होगा वो ये सब नहीं करेगा। और इतने कैंडिडेट्स हैं, एक नहीं, मैं आपको पता नहीं कितने कैंडिडेट्स के नाम बता दूं जो जेन्युइन कैंडिडेट्स हैं और जो वाकई में आज इंटरव्यू दे रहे हैं। तो इस तरह के कमेंट्स मत किया करिए। So thank you very much and thank you for watching.